क्या गाइज़ आप भी अपने डैंड्रफ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? तो गाइज़ ये वाला वीडियो सिर्फ आपके लिए होने वाला है, तो वीडियो के एंड तक आप ज़रूर बने रहें। और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि बहुत ही मैं इजी प्रोसेस और बहुत ही आसान तरीके से मैं बताने वाली हूँ होम रेमेडी कि आपका जो डैंड्रफ है वो हमेशा हमेशा के लिए कैसे ख़त्म हो सकता है। तो गाइज़ वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे। और गाइज़ अगर जो अभी तक आपने मेरे चैनल लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो hey guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो गाइज़ इस वाले होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा दो नींबू और साथ ही हमें चाहिए होगा सरसों का तेल। तो गाइज़ जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं दो लेमन ली थी और दोनों को अच्छे से कट कर ली हूँ छोटे छोटे पीस में, ताकि इसे अच्छे से स्क्वीज कर पाऊँ और इसका अच्छे से रस मैं निकाल पाऊँ एक बाउल में। तो गाइज़ आपको एक लेना है खाली बाउल और फिर लेमन को आप अच्छे से स्क्वीज कर ले, अच्छे से निकाल ले एक बाउल में उसका रस। गाइज़ जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर दो नींबू को अच्छे से स्क्वीज करके एक बाउल में उसका जूस निकाल रही हूँ अच्छे से। इसी तरह से आपको भी सेम निकालना है। और गाइज़ नींबू जो है हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ख़ास करके ठंडियों के मौसम में तो नींबू का रस हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें पाया जाता है विटामिन सी और विटामिन सी के हेल्प से हमारा जो डैंड्रफ है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। तो गाइज़ ये वाला जो हेयर मास्क होने वाला है इसे बस हम अपने स्काल्प में लगाएंगे क्योंकि ये मेनली डैंड्रफ को हटाने के लिए है। तो ये हम अपने हेयर लेंथ में नहीं लगाएंगे और बालों में नहीं लगाएंगे, सिर्फ हम अपने इसे स्काल्प में लगाएंगे। तो दो लेमन काफ़ी है स्काल्प में लगाने के लिए। तो गाइज़ यहाँ पर मैं फिर ली हूँ मस्टर्ड का ऑयल, सरसों तेल। अगर जो आपका घर का सरसों तेल है तो और अच्छा है, और नहीं है तो मार्केट से आप कोई सा भी मस्टर्ड ऑयल ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल ली हूँ इसमें, और बाउल में देने के बाद इस दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो गाइज़ ये ऑयल है और लेमन जूस है तो ऑब्वियसली है कि ये बिल्कुल अच्छे से नहीं मिक्स हो पाएगा, लेकिन जितना हो पाता है आप कम से कम दो से चार मिनट इसे अच्छे से मिक्स करें। तो गाइज़ मिक्स करने के बाद ये जो हमारा होम रेमेडी है बिल्कुल रेडी है। तो गाइज़ आपने देखा कितना आसान सा होम रेमेडी है और बिल्कुल नेचुरल है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा आपके हेयर पे, आपके स्काल्प में। तो गाइज़ ये अगर जो आप वीक में एक भी दिन यूज़ करते हो तो ठंडी के मौसम में आपका जो भी डैंड्रफ का प्रॉब्लम है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए गाइज़ मैं यहाँ पर लेमन का बीज निकालना भूल गई थी हेयर मास्क से। तो गाइज़ आप भी इस बात का खास ध्यान दें कि जो लेमन का बीज होता है बीज को नहीं डालना है, अच्छे से इसे निकाल लें, उसके बाद ही अपने स्काल्प में अप्लाई करें अच्छे से। तो गाइज़ हमारा जो होम रेमेडी था हेयर मास्क बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे अपने हेयर में, अपने स्काल्प में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए गाइज़ अब मैं अपने स्काल्प में आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ।
तो गाइज़ मैं यहाँ पर जनरली अपने बालों में चोटी करके ही रखती हूँ तो जल्दी जल्दी से मैं इसे खोल लेती हूँ और फिर हेयर मास्क को जल्दी से अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले अपने बालों को दो पार्टों में डिवाइड कर ले और फिर हल्का हल्का पार्टीशन कर करके अच्छे से स्काल्प में आपको लगाना है। जहाँ जहाँ डैंड्रफ है आपको वहाँ वहाँ अच्छे से इसको मसाज करते हुए लगाना है, हल्का मसाज करना है और उसके बाद लगाते चलना है। तो गाइज़ ये हाथ से लगाने में बिल्कुल नहीं बनेगा तो आप एक कॉटन ले लें, कॉटन पैड से आप इसे लगाएँ तो ज़्यादा अच्छे से आप लगा पाएंगे और अच्छे से लग पाएगा। गाइज़ लेमन में जो भी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है वो हमारे स्काल्प के लिए, हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। गाइज़ इससे ना सिर्फ डैंड्रफ ही रिमूव होता है बल्कि हमारे स्काल्प में जो खुजली हो जाती है, खुजली को भी रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करता है। जो खुजली हो जाती है हमारे स्काल्प में वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी लेमन को यूज़ करने पर। और गाइज़ मस्टर्ड ऑयल इसमें मैंने डाला है, तो गाइज़ मस्टर्ड ऑयल जो है हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, ये तो आपको पता ही होगा। और हाँ गाइज़ अगर जो आपने अपने बालों में पहले से ऑयल लगा रखा है तो इस वाले होम रेमेडी को बनाते टाइम में आपको ऑयल इसमें नहीं मिक्स करना है, आपको बस लेमन जूस ही अप्लाई करना है अपने स्काल्प पे, यही काफ़ी है आपको आपके डैंड्रफ को रिमूव करने के लिए हमेशा हमेशा के लिए। और हाँ गाइज़ अगर जो आपके पास मस्टर्ड ऑयल नहीं है तो आप मस्टर्ड ऑयल की जगह कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कोकोनट ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं आप मस्टर्ड ऑयल की जगह पर। और हाँ गाइस आप कोई सा भी हेयर मास्क लगाएं, कोई सा भी ऑयल लगाएं, आपको कम से कम 10 मिनट का टाइम देना है अपने स्काल्प मसाज में, अपने हेयर मसाज में। मसाज आपको कम से कम 10 मिनट तक करना है, तभी आप जो जो भी यूज़ कर रहे हैं वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाएगा और उसका रिजल्ट अच्छे से मिल पाएगा आपको। तो गाइज़ मसाज करना आप बिल्कुल ना भूलें। तो गाइज़ आपने देखा मैं किस तरह से अप्लाई की हूँ हेयर मास्क को अपने पूरे स्काल्प में। आपको भी सेम प्रोसेस से अच्छे से आपको यूज़ करना है, पार्टीशन कर करके अप्लाई करना है ताकि आपके स्काल्प कहीं छूटे नहीं, आपका स्काल्प पे हर जगह अप्लाई हो जाए आपका हेयर मास्क। तो गाइज़ ये था हमारा आज का वीडियो। हेयर मास्क को अप्लाई करने के बाद आप अपने बालों में जूड़ा बना लें और जूड़ा को कम से कम आपके पास अगर जो टाइम है तो कम से कम डेढ़ से दो घंटा रखें और अगर जो टाइम थोड़ा कम है तो आप इसे कम से कम एक घंटा तक रखें। और हाँ गाइज़ अगर जो आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस वाले हेयर मास्क को कभी और लगाएं, मतलब जल्दी ना धोए करके कम से कम डेढ़ से दो घंटा का आपको टाइम देना है। और हाँ गाइज़ वीक में आपको कम से कम एक दिन लगाना है और इसी तरह से आपका डैंड्रफ का प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ ये था हमारा आज का वीडियो। कमेंट कर कर अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेयर करें और साथ ही मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को जितना ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर सकते हैं उतना ज़्यादा से ज़्यादा करें। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till take care, bye bye.